चिमिकल फ्री चिजे चैविक क्यमिकल फ्री थी तो यह पाडे मैंने फ्रस्टॉश आपको प्रक लगता है पिछली भार के आपकी धान की फसल ने और इसको जब यह तो पूरी 90 दिन की त्यार होगी लेकिन अबे दिन की त्यार होने के बाद विबिए इन प्रोडक्ट का फैदा मुझे यह मिला कि पूरा पोद्दा पत्ते भी हरे हैं, जबकि दाने अगर हम इसके देखे तो पूरे पक चुके हैं, दाना त्यार है और mostly 30 से 35 कहीं कहीं तो 40 नालिया जो है मेरे खेत में हैं, और फिल्कुल खेत भरा हुआ है, और मैंने इसमें कोई D.A.P. खाज भी नहीं डाला, और ना ही इसके अंदर यूरिया मैं पहले चार एकड़ में चार कटे डालता था अब की बार दो ही डाले हैं, और मैंने कलोरो जो दिम्मकी दुबाई हो तो भी नहीं डाली, तो जिससे मेरे को कुछ तो मैं ही रुजान रखता हूं कि जैवी की तरफ बढ़ू लेकि मेरा मन था तो इस कंपनी की इस प्रोडक्ट से मुझे बेहतरी रिजल्ट मिले अब ये फसल जैसे दो तीन दिन में कटाई के बाद मंडी में जाएगी तो प्रती एकड़ुत पादन का भी हमें पता चल जाएगा कि कि कितनी पैदावार मेरे के दी है तो आपने एक बात कहीं कि यह जो प पूरे हरे होने का एक राज ये भी बताता हूं कि मुझे बताया गया था अगर आप ये सब और कुरोप वैल जो वैल जन के दो सप्रे के प्रोड़क्ट है अगर आम इसका भी सप्रे में इनको यूज करते हैं प्रती एकड़ तो इस से यह जो पत्ते हरे रहना और कोई भी फंगस नहीं आनी तो ये सारी चीज़े इनका फाइदा मुझे मिला और देखने से वास्तों मैं मैंने पूरा ट्रीटमेंट जो है इस खेत को दिया है और आप मेरा पूरा मन है कि मैं आगे जितनी भी किसान भाईयों को आपने मुख से बता पाऊंगा कि वो वैल जन के इस सबसे बड़ा फाइदा है नहीं तो कहीं बार जीरी गिर जाती थी मेरी देखिए मैं पूरे एकड में यह अपना सभी दर्सकों को दिखा रहा हूं बहुत ही बहतरीन फसल यह चौहां साब ने उगाई है और इसका यह क्रेट्ट को दे रहे हैं जो इन्होंने इसमें ब्रसीन दोने किसी फसल में घंडय में डाले तो इसके बहतरी इन से बहतरी जयर्ट हमारे को मिलते हैँ करता था सबसे बड़ी बात जो मैंने अपने खेत को में भी देखा है कि यह जो केमिकल की लेर्ट है किछले 20-25 सालों से चिडख रहे हैं और वूंस ने केमिकल की लेर बना दिया जो मुझे बताया गयरत और मैंने अपने खित्तों में देख भी लिया इसका रिजल्ट हर बार मेरी जीरी गिर जाती दी अब की बार मेरा एक भी पोद्दा गीरा नहीं आपके सब के सामने मित्तर मित्तर जिवानों को बढ़ाया और हरा रहने का रीजन ये प्रका संसलेशन के दुवारा वो इसको से ले लेता है जैसा इसमें बताया भी गया कि पुद्दा पीडा नहीं होएगा पतियां सुखेंगी नहीं वास्तों में सर पूरी फसल त्यार होने पर भी हरी बाजी बहुत बढ़ी अच्वान साब तो किसान भाईयों को क्या संदेश दे पाइती ना करें जिससे बीमारिया वड़ चुकी है और इसकी बचत भी है और जब पैदावार अच्छी होगी तो क्यों नहीं हमारे पास पैसा आएगा देखिए मैं पोदो की जड़े आपको दिखा रहा हूं चौन साब बतायांगे कितने इसमें कलिया निकली है अगर मै इसकी काउंट करूं नॉर्मल एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारां बारां तेरां चोदां पंदरां सोडां सतरां ठारां उननिस बीस इक्किस बाइस और एक तेईस तेईस कली आई है कौन सी जीरिया च्वांसाब ये यार चब्विस है और जबकी एक भ है पटास जिसको हम बोलते हैं वह एक भी नहीं और दाने की चमक